सब्सक् Detroit सब्सक्रांद इवान है इवान है दया rabbits की एक्विशन लेखो ठीक है एक्टेंडर नॉमल की पॉसलोफ फोब तो वह अपने पास वाई सक्वाइजों एम एक्वैस प्लस एम टाइम सफ ए स्क्वाइर मैंड़ी स्क्वार डिबाइड बैड़ स्क्वाइर रूट और यहां पर वैलिव आ जा तक ने पस ए स्क्वाइर प्लस बी स्क्वार एम स्क्वार ये अपने पास नॉमल की पूर एक इसको एक ता अपने प्लस-पास पॉलूस कि प्लस-पॉइस ता आगे equation को ठीक है यहां भी plus minus sign आता हो तो अपन कोई भी एक equation लेके form आगे solve कर सकते हैं तो let's say मैं इसको लेता हूँ mx minus y equals to m times of value आजएगा a square minus b square divided by square root के अंदर की quantity क्या जाएगी a square plus b square m square यह अपने पास आगा इस form equation अब given जो equation है वो भी normal equation given है अब जो given equation है वो क्या है ax by 3 वो given अपने पास ax by 3 plus यह यह बने by by 4 ठीक है by by 4 equals to c और यह भी क्या है normal equation है ठीक है यह भी normal है और यह भी normal equation है अपने standard form मेंसे निकाले और यह given है अब यह दोनों equation same line को represent कर रहा है equation 1 and equation 2 are normal ठीक है तो यह अगर अपन दोनों same line को represent कर रहा है तो अपन coefficient का ratio क्या कर सकते है एक्वेट कर सकते है एक्स के लिए अगर अपन ratio देखें एक्स का ratio आजएगा m upon यह आजएगा a by 3 इच कर तो यहां पर y का ratio देखो कि यह आजएगा minus 1 upon यह विलो आजएगा by 4 और अगर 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 दोनों equation एक की लाइन को represent करती है तो अपन यह concept लिख सकते हैं कि इसका coefficient ratio equal होगा अब मैं यहां पर इस वाले equation को पहले यहां पर इससे relation निकालता हूं ठीक है तो मैं m की value यहां से निकालता हूं ठीक है यहां हूं 3m by a is custom m times of a square minus b square divided by c times of under root of a square plus b square m square यहां से अगर अपन देगा तो यह m से minus b square divided by the denominator में क्या आजएगा अपने पास square root of square root of a square plus b square और m square के value मैं यहां से put कर दे रहा हूं ठीक है m square के value अपन यहां से इसमें put कर दे m square क्या जाएगी m square क्या जाएगा अपने पास 16 a square upon यह जाएगा 9 b square ठीक है यहां से अपने पास 3 c by a is custom यह आपने पास a square minus b square divided by denominator quantity क्या आपने पास b square से b square cancel out हो जाएगा और यह जाएगा 9 a square plus 16 a square यह value हो जाएगा 9 a square plus 16 a square और denominator में क्या आजएगा 9 का क्या आजएगा आपने पास square root क्या आजएगा यहां पर 3 आजएगा ठीक है यह अपने पास 3 आजएगा बैसिल अगर अपने यहां से इसकी value देखो तो यह क्या आगा अपने पास c value क्या आगे अपने पास a square minus b square ठीक है अब अपन इसेंटर सेटी अगर अपन इलिप्स में देखो तो यह हो जाता है 1 minus a square upon b square का square root अगर मैं e square की value देखो तो यह क्या जएगा वह जएगा 1 minus b square upon a square और अपन यहां से अगर पन इसमें प्रूफ आगया कि 5c की value जएगे वह क्या जीए अपने बस यह स्कुर एपने को प्रूफ करना था ठीक है